वंदे मातरम, वंदे गौ मातरम, वंदे वृक्षम। मैं आज आपको मिट्टी प्रशिक्षण के बारे में बताने वाला हूँ कि हम मिट्टी का प्रशिक्षण सही तरीके से कैसे करें और हमें मिट्टी का प्रशिक्षण क्यों करना चाहिए और हमारी खेती में क्यों लाभदायक है। बहुत से लोग मिट्टी का प्रशिक्षण कराने के लिए सोचते हैं, तो आज गवर्नमेंट ने उसको निःशुल्क कर रही है। बस सही तरीके से हमें हमारी मिट्टी को कैसा उपयोग करना चाहिए और मिट्टी प्रशिक्षण क्यों जरूरी है, क्योंकि हमारी धरती माता या हमारी खेत की मिट्टी में कितनी शक्ति है, छेंच की मिट्टी कितनी उपजाऊ है, इसकी मैं आज आपको संपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ। किसान भाइयों, आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है इसको समझना, तो मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और उसको लाइक सब्सक्राइब कीजिए। तो देखिए, मिट्टी प्रशिक्षण हमें इसलिए कराना चाहिए क्योंकि जो हमारी मिट्टी होती है उसमें nitrogen, phosphorus, potash, sulphur, calcium, magnesium, iron, manganese, boron, carbon, zinc and molybdenum, ये सोलह प्रकार के जो तत्व हैं ये सबसे ज्यादा जरूरी है। आधुनिक विज्ञान ये कहता है कि सोलह तत्व हमारी जमीन को, धरती माता को बहुत जरूरी होता है। इसलिए अगर जब हम मिट्टी प्रशिक्षण कराते हैं तो अगर इस किसी भी चीज की कमी होगी तो हमारी हम उसको उपयोग कैसे कर सकते हैं या उस उसकी उपलब्धता हम कैसे बढ़ा सकते हैं, इसमें हम प्राकृतिक तौर पे भी या नॉर्मल तरीके से हम इसका उपयोग कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहली चीज होती है नाइट्रोजन, जो हमारे पौधे का मुख्य भोजन है, जो उसको शक्ति ऊर्जा देता है। दूसरा है फॉस्फोरस। फॉस्फोरस जड़ों को फैलाता है, जितनी ज्यादा जड़ें, हमारे पैर जितने मजबूत होंगे उतना हमारा शरीर मजबूत होगा। ये हमारे पेड़ पौधों में लागू होता है कि हमारे पेड़ पौधों की जड़ जितनी मजबूत होगी वो उतनी तेजी से बढ़ेगा, उसमें उतनी ज्यादा फ्लावर्स आएंगे, उतनी ज्यादा फ्रूटिंग आएगी, उतने ज्यादा फल या छिलके उसमें आएंगे और वो बहुत शक्तिशाली बनेगा। पोटेशियम का काम यह है कि हमारे उसकी कोशिकाओं को बढ़ाता है, मतलब आसान शब्दों में तनों को अच्छा लंबा चौड़ा और स्वस्थ और मोटा करता है। सल्फर रोग प्रतिरोध क्षमता को बढ़ाता है, उसको शक्ति देता है। कैल्शियम जिस तरीके से हमारे शरीर की हड्डी मजबूत होती है, हमारे शरीर पेड़ पौधों के शरीर को मजबूत करता है। मैग्नीशियम, ये सब चीजें, आयरन, आयरन की अगर कमी होती है तो उसमें इल्लियां ये सब आने लगती हैं। तो manganese, boron, copper, zinc, molybdenum, ये मुख्य तत्व हमारे उसको चाहिए। और अगर ये सही तरीके से तत्व उसमें है तो हमारा का पी एच बैलेंस भी अच्छा बना रहेगा। पी एच बैलेंस बहुत अच्छे से बना रहेगा। हमारे उसमें दो तरीके की मतलब हो जाती है, सिक्स पॉइंट फाइव से सेवन पॉइंट फाइव पी एच होना चाहिए। इससे कम या ज्यादा में अगर कम होता है तो अम्लता बढ़ जाती है या एसिडिक हो जाती है हमारी मिट्टी। और अगर क्षारीयता बढ़ जाती है या सिक्स पॉइंट फाइव से सेवन पॉइंट फाइव से ज्यादा हो जाती है तो क्षारीयता बढ़ जाती है या एक्लाइन हो जाती है हमारी मिट्टी। अगर थ्री पॉइंट फाइव से नीचे ज्यादा एसिडिक हमारी मिट्टी हो जाए तो अगर जैसे हमारा शरीर हमारे भी सिक्स पॉइंट फाइव से सेवन पॉइंट फाइव होता है, जिसमें सेवन पॉइंट टू ये सबसे अच्छा माना जाता है। अगर थ्री पॉइंट फाइव हमारे शरीर का पी एच हो जाए तो हमें कैंसर जैसी बीमारी हो सकती है। तो ये हमारे शरीर धरती माता को भी बहुत नुकसान पहुंचाती है। तो पी एच भी हमारा नॉर्मल हो, पी एच अगर वो प्राकृतिक तौर पर नॉर्मल करना है तो आपको गोबर गौमूत्र आधारित खेती करनी पड़ेगी। ऊपर आई बॉल में पूरी आपको दिखेगा क्योंकि इसके बारे में हमने पूरी संक्षिप्त जानकारी दी है। तो ये हमारी जमीन का पी एच वैल्यू और हमारी जमीन में पाए जाने वाले ये पोषण तत्व है। अब हमारी मिट्टी का प्रशिक्षण कैसा करा जाए इसको आप बहुत अच्छे से देखिएगा, जो आप मेन मुद्दे में आ रहे हैं। तो इसमें देखिए आप नमूना लेने का उचित तरीका कि हम कैसे मिट्टी को लें, और बिल्कुल अगर आप सही तरीके से लेंगे तो आपकी मिट्टी का स्वास्थ्य और मिट्टी में क्या क्या चीज की कमी है आपको सही तरीके से पता चलेगी। तो सबसे पहले हमें निर्धारित स्थान को फावड़े की सहायता से कचरा पत्थर घास आदि हटाकर साफ करें। हमारे जो ये जहां से भी हमको वो लेना है सैंपल, उस जगह में मिट्टी पत्थर हटा के उसको साफ करें। फिर फावड़े को दो बार आमने सामने इस प्रकार चलाए कि उस स्थान पर छह से नौ इंच का गहरा गड्ढा हो जाए। क्या आप ऐसा फावड़ा ले कि उसको दो बार इधर से और दो बार उधर से ऐसा दोनों साइड से मारे और वो मिट्टी अलग हो जाए और उस जो हमारा अंग्रेजी का वी आकार का गड्ढा बन जाए। मतलब जब आपने दो साइड से ऐसा गड्ढा खोदे तो वी आकार का गड्ढा बन गया और वी आकार के गड्ढे की हमने वो खोदी वाली मिट्टी ली। अब इसके बाद हमें क्या करना है, आगे देखिए आप, इस प्रकार से हमें पांच से छह जगह खोदी गई मिट्टी को साफ स्थान पर इकट्ठा करें या सभी मिट्टी को अच्छी तरीके से मिलाएं। छह अलग अलग जगह से हमें मिट्टी लेना है और मिट्टी कहां से लेना है, खेत से, ना मेड़ों से लेना ना पेड़ों के आसपास से लेना है। हमारी जहां जहां जमीन है वो बीच का जो आसपास का एरिया है वहां से हमको छह प्रकार से अलग अलग मिट्टी हम ले लेंगे। एक एक बार में हमारी एक एक किलो मिट्टी, दो दो किलो मिट्टी आएगी। अब इस पांच से छह जगह से हमने जो मिट्टी ली उसको हम एक जगह पूरी मिला दें। अब इसके बाद लाइन से मिट्टी को चार भाग में बांटें। कि हमने क्या किए कि हमने पूरी मिट्टी इकट्ठी कर ली है और इसको हमने ऐसा स्क्वायर शेप में ऐसा मिला दिया। अब इस मिट्टी में हमने चार चार लाइन में इसको ऐसे हमने बांट दिए। अब चार लाइन में बांटने से क्या होगा कि हमारी ये मिट्टी हो गई, ये मिट्टी हो गई, ये मिट्टी हो गई। अब इसमें हम क्या करेंगे, चार भाग में से दो भाग मिट्टी का हमने हटा दिया। अब हमारे पास कितना भाग बचा, ये हमने दो भाग दो भाग हमने मिट्टी का हटा दिया, ये हटा दिया।
ये ये दो भाग बचा। अब ये दो भाग बचने के बाद हमें क्या करना है, फिर से इस मिट्टी फिर से इसका चार भाग करना है। अब ये दो भाग का हमने फिर से यहां से चार भाग किए, चार भाग किए, फिर से हमने इस चार भाग में से दो भाग इसको हटा दिए, दो भाग हटा दिए। अब फिर इस मिट्टी को पूरा हमने फिर से पूरा हमने इस मिट्टी को मिला दिया, फिर से हमने इस मिट्टी को इसमें मिला दिया और फिर हमने फिर से हमने इसमें फिर से मिट्टी को चार भाग में किए, फिर से मिट्टी को मिलाए और फिर इसको हमने चार भाग में डिवाइड किए और फिर इसमें से दो भाग हमने फिर से हटा दिए, फिर से हटा दिए हमने दो भाग। अच्छा, ये हमें कब तक करना है, जब तक हमारे पास आधा किलो मिट्टी ना बचे लास्ट में। तो हमें क्या करना है, फिर से आमने सामने के दो भाग को हटा दे, अब बची मिट्टी को फिर से चार भाग करें और आमने सामने के फिर से दो भाग फिर से हम हटा दें। तो ऐसे हटाना हटाने के बाद क्या होगा, ऐसा तब तक करें जब तक कि आधा किलो मिट्टी ना रह जाए। मिट्टी का नमूना तैयार करके इसको पत्रक सहित प्रयोगशाला में परीक्षण हेतु भेजें। अब हमें क्या करना है कि जब वो आधा किलो मिट्टी बची, आधा किलो मिट्टी को हमने प्लास्टिक के बैग में बांधे और उसमें लिख दिया। उसमें हमने क्या क्या लिखे, आगे का देखिए आप अच्छे से। उस पत्रक में हमें लिखना है कि हमें मिट्टी का नमूना लेते समय सावधानियां जो हमें रखना है। नमूने को प्लास्टिक की थैली में दे, अगर मिट्टी गीली हो तो उसको छाया में सुखा ले, मिट्टी को एकदम से गीली पैक ना करें, मिट्टी सूखी हो उसमें नमी कम हो। मिट्टी का नमूना खाद के ढेर, पेड़ों के पास, मेड़ों के रास्तों के आसपास से नहीं लेना है, हमको उसको ऐसी जगह से लेना है जो जहां आसपास पेड़ पौधे ना हो, चलने वाला रास्ता नहीं, खेत के बीचों बीच से ज्यादातर एरिया से लेना है। नमूने के साथ सूचना पत्रक देवे जिसमें किसान का पूरा नाम, पता, खेत की पहचान या खसरा, नमूना लेने की तिथि, ली जाने वाली फसल का नाम एवं अन्य समस्या का विवरण देना है कि हमने पिछले तीन साल में उसमें कौन कौन सी फसल ली है, इसका विवरण देना है। एवं समस्या का विवरण देना है कि हमारे उसमें कीड़े ज्यादा लग रहे हैं, फंगस ज्यादा आ रहे हैं, वायरस ज्यादा आ रहे हैं, पैदावार कम हो रही है, वो पूरा विवरण भी उनको देना है। अब आपके क्षेत्र में अगर कृषि विभाग है तो आप वहां पे ये नमूना दे सकते हैं, कृषि विज्ञान केंद्र में दे सकते हैं, कृषि महाविद्यालय में दे सकते हैं, वहां पे जांच करवाएं। आपको जांच लगभग पंद्रह दिन में आपको उसकी रिपोर्ट आ जाएगी। गवर्नमेंट फ्री में जांच करवा रही है। इन तीन जगह में आपके यहाँ कोई भी हो, कृषि विभाग हो, कृषि विज्ञान केंद्र हो, कृषि महाविद्यालय हो, वहां आपकी मृदा या मिट्टी का चेक हो जाएगा और आपकी मिट्टी में जो चीज की भी कमी है वो आपको पता चल जाएगी। तो बहुत आसान तरीका है, इससे आपको मिट्टी प्रशिक्षण कराना चाहिए। और इन पूरे सूक्ष्म तत्वों में nitrogen, phosphorus, potassium, sulphur, calcium, magnesium, iron, manganese, boron, copper, zinc और मोलिब्डेनम, इन सब प्रकार की चीजों को हम फिर से अपनी जमीन में अच्छे से कर सकते हैं। क्योंकि उन्नीस सौ सत्तर सत्तर के पहले हमारी जमीन में सिर्फ नाइट्रोजन की कमी थी। उन्नीस सौ अस्सी में हमारे उसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस की, पोटास की कमी आने लगी। पोटास अभी भी थोड़ा बहुत है, फास्फोरस की कमी आने लगी और आज हमारी जमीन में इन सोलह तत्व में लगभग सभी तत्वों की कमी आने लगी। तो हमें प्राकृतिक खेती भी अपना के हम काम बहुत अच्छे से कर सकते हैं। अपनी मिट्टी को चेक कराइए, दस एकड़ है तो एक एकड़ में, पांच एकड़ है तो आधे एकड़ में प्राकृतिक खेती कीजिए, क्योंकि आज हम जो गेहूं चावल दाल उगा रहे हैं वो जहरीला उगा रहे हैं और हमारे घर वालों से अगर हम प्रेम करते हैं तो कम से कम हम शुरुआत में अपने घर वालों को अच्छा देना चालू करें और जब आपकी पैदावार बढ़ती चली जाएगी तो आप ऑटोमेटिक प्राकृतिक खेती की तरफ अग्रसर होंगे। तो अपने मिट्टी का प्रशिक्षण कराइए, इस चार्ट को समझिए और अपनी धरती माता को सुजलाम बना सुफलाम बनाइए, क्योंकि ईश्वर ने हमें सर्वश्रेष्ठ कार्य हेतु चुना है। गांव हमारा गांव हमारा स्वर्ग और खेत हमारे मंदिर, और प्राकृतिक खेती इन दोनों के बीच का एक राम सेतु है, सुंदर बंधन है मनुष्य और हमारा। तो आइए इसको अपनाएं और धरती माता को शक्तिशाली बनाएं। जय हिंद।